नमस्कार स्वागत है आप सभी का संसे टीवी पर दिन भर की तमाम बड़ी और एहम खबरों के साथ आज की खबर में मैं हूँ आपके साथ दीक्षा को हुली अगले आदे घंटे में होंगी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें राज्यों की सुर्खियों और मौसम के हाल पर भी डालेंगे नजर आए शुरुवात करते हैं हेड्लाइन्स के साथ संसद में गतिरोध पर उप्राश्टुपती जगदीब धन्खर ने जताई चुन्ता संसदों से कीज सदन में एहम विश्यों पर चर्चा की अपील चन्नाई में IIT मदरास में सेंटर फॉर इनोवेशन समारो को किया समोधित प्रद्योगी की मदद से भारत 2047 तक बनेगा विकसित राश्ट। बजट बाद वेबिनार में वीडियो कॉन्फरेंसिंग से प्रधानमंतुरी का समोधन प्रद्योगी की में भारी निवेश पर आधुनिक डिजिटल बुनियादी धाचा तयार कर रही है सरकार EU के साथ प्रस्तावित मुक्त व्यापार समझोते से होंगे एहम बदलाव भारत यूरोपिय संग व्यापार और स्थिर्ता कॉन्क्लेव में बोले विदेश मंतुरी भारत के सबसे बड़े और एहम व्यापार भागिदारों में से एक है यूरोपिय संग बुनियादी उद्योगों का उत्पादन जनवरी में बढ़ा 7.8 फीसिदी चार महीने के उच्चितम स्तर पर आर्थिक वृदिदर तीसरी तिमाही में घट कर 4.4 प्रतिशत पर और इन दौर में भारत और आस्ट्रेलिया के बीच कल से तीसरा टेस्ट सीरीज में टीम इंडिया को दो शूर्णिया की बढ़त न्यूजिलेंड ने रोमांचक टेस्ट मैच में इंगलांड को एक रन से हराया और अब खबरें विस्तार से उप्राश्टुपती जगदीब धनखड ने IIT मदरास में सेंटर फॉर इनोवेशन यानी नवाचार केंद्र का उधुखाटन किया चन्नाई में इस मौके पर उप्राश्टुपती और राज्य सभा सभापती ने संसद में गतिरोध पर चिंता जताई उन्होंने उम्मीद जताई कि सांसद स्वस्त चर्चा में भाग लेंगे और सदन की कारेवाही बाधित करने से परहेज करेंगे साथी उन्होंने राज्य सभा में मर्यादा बनाये रखने की आवशक्ता पर जोर दिया उपराश्रुपती ने कहा कि अगर हमारे सम्विधा निर्माता विवादास्पद मुद्दों पर नारेबाजी और अवरोध के बिना फैसला कर सकते थे तो हम अब तक ऐसा क्यों नहीं कर सकते इन वाट बेव भल नो फ उड्वाद सम्विभ्व पार्व फ्लमर्स अधिक्षियों को जिए बनुशितर यस्जूश्ड एस्पुित्च और यस्विश इस्वेशने की विज़ एस्सिए इस्वेश्जव एस्वेशने विए उस्षाणूंध क выгляд उप्राश्रुपती ने कहा कि पूर्व चात्र किसी भी संस्थान की बड़ी ताकत होते हैं और संस्थाएं पूर्व चात्रों की ख्याती योगदान और सहयोग से आगे बढ़ती हैं इसलिए उप्राश्रुपती ने देश के सभी संस्थानों में पूर्व चात्रों का तंत्र विकसित किये जाने की जरूरत बताई IIT मदरास के चात्रों को 2047 का योध्धा बताते हुए उप्राश्रुपती ने कहा कि दुनिया में कोई भी युवा मानव संसाधन भारतिय दिमाग का मुकाबला नहीं कर सकता है उन्होंने कहा कि दशक के अंत्य तक भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थवेवस्था होगा और 2047 तक भारत अपने चरम पर होगा I have no doubt by turn of the decade and everyone is watching the same thing, same sentiment will be the third largest economy in the world and with warriors of 2047 before me by that time we'll be at the peak and no one can do otherwise I am before whom I call as warriors of 2047 some of us will be around to see what you will be doing and performing and the world will be watching and I stunned appreciation some of us may not be here but I can say with confidence no young human resource in the world can compete with Indian minds and I have the best before me at the moment उप्राश्रुपती जगदीब धन्खर ने IIT मदरास में Center for Innovation में विभिन परियोजनाओं का दौरा किया इस दौरान उन्होंने चात्रों के साथ बातचीत भी की उप्राश्रुपती ने IIT मदरास के युवाओं से लीक से हट कर सोचने का आगरहे किया उन्होंने कहा कि नवोनमेशी सोच हमारे DNA में है और हमें इसे सक्रिय करना है प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने कहा कि प्रद्योगी की के स्तेमाल से भारत को 2047 तक विकस्त राश्रु बनने का लक्षय हासिल करने में मदद मिलेगी उन्होंने कहा कि भारत बड़े स्तर पर एक आधुनेक डिजिटल बुनियादी धांचा तयार कर रहा है ये सुनिश्चित कर रहा है कि डिजिटल कुरांति का लाब सभी तक पहुँचे आम बजट के बाद आयोजित वेबिनार की श्रिंखला में श्रमताओं का दोहन प्रद्योगी की के इस्तिमाल से जीवन सुगमता विशे पर प्रधार मंतरी ने कहा कि करदाताओं के सामने आने वाली समस्याओं के समाधान के लिए प्रद्योगी की का इस्तिमाल किया जा रहा है इसके लिए कर प्रणाली को फेसलेस बनाया जा रहा है उन्हेंने कहा कि प्रद्योगेकी की वजह से एक राशन योजनास साकार हो सकी प्रधान मंत्री ने कहा कि 5G और AI जैसी तक्नीकों पर चर्चा की जा रही है और ये चिकितसा, शिक्षा, क्रिशी और कई अन्यक शेत्रों को बदलने के लिए तैयार है सरकार के साथ समवाद करना कितना आसान हो गया है एनि सरकार तक देशवासी आसानी से अपनी बात पहुचा रहे हैं और उसका समाधान भी उन्हें तिरंत मिल रहा है जैसे टैक्स से समंदित सिकायते पहले बहुत ज़्यादा होती थी और इससे टैक्स प्यर्स को कई तरीके से परिशान किया जाता था इसलिए हमने टेक्नोलोजी की मदद से टैक्स की पूरी प्रक्रिया को फेशलेस कर दिया अब आपकी सिकायतों और उसके निपतारे के बीच कोई व्यक्ती नहीं सरफ टेक्नोलोजी है विदेश मंतरी डॉक्टर एस जेश अंकर ने कहा कि भारत यूरोपिय संग्ध मुक्त व्यापार समझोता भारत यूरोपिय संग्ध के संबंधों के लिए एहम साबित होगा विदेश मंत्री ने कहा कि भारत कम समय में बाचीत प्रक्रिया के पारसपरिक रूप से लाब दायक निशकर्ष की प्रतीक्षा कर रहा है दिली में विदेश मंत्री ने आज भारत यूरोपिय संग व्यापार और स्थिर्ता कॉन्क्लेव को समभोधित करते हुए यूरोपिय संग को एक महत्वपूर्ण व्यापार भागिदार बताया उन्होंने कहा कि भारत और यूरोपिय संग बहु दुरुविय वैश्विक व्यवस्था में विश्वास करते हैं और बहु पक्षवाद को प्रोटसाहन देने के लिए अपनी प्रतिबदता साजा करते हैं उन्होंने कहा कि भारत और यूरोपिय संग एक दूसरे की भू राजनितिक, आर्थिक, रणनितिक और सुरक्षा चिंताओं पर विचार करते हैं। उन्होंने कहा कि यूरोपिय संग भारत के सबसे बड़े और महत्वपूर्ण व्यापार भागिदारों में से एक है। और द्वी पक्षिय व्यापार एक सुपचास बिलियन डॉलर से अधिक हो गया है। यू पर एक हम पर भाताव एक है। झाय कोया हैंजिए नाझार का इन एक है। यूलर से लिझाट वेगोर कोई यूलरी दिए फ्या इनकितरो आंसे हैं। और पर जाराहा को सब्सक्राइब एक चाहिएा उन्याब को अन्याओ राच मेंपोरीज एक फिर दोल्त की आर्श अखेंगेंट, एक प्राइब को भॉत प्राइब लेरा मेंपोर्ट अच्डाल आरष ड्यूल्ड का रषाय जाइका, यहां का लेता है, भीक बारे को आरे कि भ युक्रेन संघर्ष को लेकर रूस और पश्ची विदेशों के बीच बढ़ते टकराव के बीच वैश्विक चनौतियों पर चर्चा करने के लिए G20 देशों के विदेशमंत्री एक और दो मार्च को दिल्ली में बैठक करेंगे बतादें कि अमेरिकी विदेशमंत्री एंटिनी ब्लिंकन, रूसी विदेशमंत्री सरगेई लावरोव, फ्रांस के कैथरीन कोलोना, चीनी विदेशमंत्री किन गांग जर्मनी के अनालेना, बेरबाक और ब्रिटेश विदेशमंत्री जेम्स क्लेवरली उन लोगों में शामि जो भारत की मेजबानी वाली बैठक में भाग लेने वाले हैं। जो भाग ले रहे हैं। सोहियोंग निर्वाचन क्षेत्र में एक उम्मीदवार की मौत के बाद चुनाव स्थाकित कर दिया गया था। मतगर्ना दो मार्च को राज्य भर के तेरा केंद्रों पर होगी। नागालान विधानसभा चुनाव के लिए सोमवार को 83 प्रतिशत से अधिक मतदाताओं ने मताधिकार का इस्तेमाल किया और मतदान मुख्य रूप से शांति पूर्न रहा। मतगर्ना के लिए सुरक्षा के परियाप्त इंतजामात किये गए हैं। सभी मतगर्ना स्थलों में 30 तरिये सुरक्षा होगी। पहले पोस्टल बैलेट की गिनती होगी। उसके बाद EVM से मतगर्ना होगी। त्रिपुरा में विधान सभा की 60 सीटों के लिए 16 फरवरी को मतदान हुआ था। जिसमें 80 फीसदी से ज्यादा मतदान हुआ था। स्वतंत्र, निश्पक्ष और पारदर्शी तरीके से वोटों की गिनती सुनिश्चित करने के लिए चुनाव आयों की ओर से नियोक्त सभ त्रिपुरा पहुंच जाएंगे। गुरुआर को सुबह 8 बजे से 21 काउंटिंग हॉल में वोटों की गिनती की जाएगी। से लागू करने में कथित भ्रष्टाचार को लेकर उपमोखे मंत्री मनी सिसोधिया को रविवार शाम गिरफतार किया था। कश्मीर के पुलवामा जिले में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठुबेड में दो आतंक वादी मारे गए, दोनों आतंकी कश्मीरी पंडित संजय शर्मा की हत्या में शामिल थे, मुठुबेड में सेना का एक जवान भी शहीद हो गया है। केंद्र सरकार भारत को एक वैश्विक वाहन विनिर्मान केंद्र बनाने की दिशा में काम कर रही है। को विधान सभा का बजट सत्र बुलाया है। कोट ने दोनों पक्षों से मर्यादा और परिपक को शाषन कौशिल के साथ सम्विधानिक विमर्श की सला दी है। शेयरों में बिकवाली से घरेलू शेयर बाजारों के प्रमुक सुचकांक लगतार आठवें कारोबारी सत्र में गिरावट के साथ बंध हुए। बिएसी 326 अंग गिरकर चार माह के निचले सतर 58,962 अंग पर बंध हुआ। निफ्टी भी गिरावट के साथ 17,303 अंग पर बंध हुआ। चंद्रयान तीन मिशन के प्रक्षेपन वाहन के कारियोजेनिक उपरी चरण को गती प्रदान करने वाले CE20 कारियोजोनिक इंजन का उड़ान स्वीकृती ताप परिक्षन सफल रहा। लंदन स्थिद भारतिय उचायोग ने नई युवा पेशेवर योजना के तहत आवेधन करने को लेकर ब्रिटेन के युवाओं के लिए वीजा आवेधन प्रक्रिया आज शुरू कर दी है। इसी तरह नई दिली में ब्रिटिश उचायोग ने भारतिय सनातकों के लिए प्रक्रिया आरम की है। विश्व कब चैंपिएन अर्जन्टीना के कप्तान लियोनेल मेसी को 2022 वीफा सर्वश्रेश्ट पुरुष खिलाडी चुना गया है। महिला वर्ग में स्पेन की अलेक्सिया पुटेलस ने लगातार दूसरे वर्ष सर्वश्रेश्ट खिलाडी का पुरुसकार जीता है। और आज की खबर में वक्त एक छोटे से ब्रेक का जल्द हाजीर होंगे बने रहे हैं संसर टीवी के साथ। इंडिया स्टार्ट अप स्टॉरी पारफुल आइडियाज स्टार्ट झालन अफॉर्ण से लगास। इंडिया नवस दिए एक्तिन में आप एक्तिन अपरोश्ग्राश्ट आइडियास्ति nationally on Sunset TV रिर्खेश्स प्राउ थे अंग सिर्थ, क्या सर्थ प्रीष गौतर प्रेश्यू इंग बेवी की था से इंग गार्शने सुल्ट एंग है। प्रेञान को प्रेश के प्रेश कर है कि दो प्रेश कि अजिय को अज़, है झाग जा τα भी हम चर्ड है। प्रेश को प्रम के आप जाए हिंदा हो जात भार हिंज रिखे लिए टाव पार दिखने के अज़ के श्याए है इंधिय। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आप देख रहे हैं आज की खबर बढ़ते हैं आगे और नजर डालते हैं राज्यों से जुड़ी हुई खबरों पर केंद्री ग्रीमंत्री अमित शाह और पार्टी अधियक्ष जेपी नड़ा सहीद विजेपी के शिर्ष नेतरित्व ने पार्टी की तेलंगाना एकाई के नेताओं के साथ बैठक की इस बैठक का मकसद इस साल क्यांत में होने वाले राज्यों विधान सभा चुनावों के लि आईसी एसी और आईबी बोर्ड के प्रात्मिक विद्याले भी शामिल हैं बिहार की नितीश कुमार सरकार ने राज्यी विधान सभा में वितवर्ष दोहजार तेईस चौबिस के लिए दो दशमलव छे एक लाख करोल रुपे का बजट पेश किया है बजट में शिक्षा विभाग के लिए सबसे अधिक 22,000 करोल रुपे से अधिक का प्रावधान किया गया है और इचा के पूर्व स्वास्ते मंतरी नब दास हत्याकांड और राज्य में कानून विवस्था की स्थिती को लेकर भुवनेश्वर में बीजेपी युवा मोर्चा ने राज्य सरकार के खिलाव विरोध प्रदर्शिन किया नदी में चलने वाला दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज MV गंगा विलास वरण असी से रवाना होने के 50 दिनों के बाद आज डिवरूगर पहुँच गया है इसकी आत्रा पूरी हो गई है गंगा विलास ने 27 नदी प्रणालियों में 3200 किलोमेटर का सफर पूरा किया डेनमार्क के क्राउन प्रिंस फ्रेडरिक और क्राउन प्रिंसेस मेरी ने राश्ट्रुपती भवन में राश्ट्रुपती द्रोपदी मुर्मू से मुलाकात की राश्ट्रुपती भवन में उनका सुआगत करते हुए राश्ट्रुपती ने कहा कि भारत डेन्मार्क संबंधों का पिछले कुछ वर्षों में विस्तार हुआ है। उन्होंने विश्वास जताया कि दोनों देशों के बीच द्वीपक्षिय व्यापार और निवेश में व्रिद्धी होगी। राश्टरपती ने कहा कि जलवाईू परिवर्तन एक ऐसा क्षेत्र है जिस पर भारत और डेन्मार्क के विचारों और हितों में समानता है। भारत ने खुद को जलवाईू अन्युकूल विकास के पत पर स्थापित किया है। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि जलवाईू परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई दुनिया को एक परिवार के रूप में एक जुट करेगी। आठ प्रमुख बुनियादी धाचा उद्योगों का उत्पादन जनवरी 2023 में इससे पिछले साल की समान अवधी की तुलना में 7.8 प्रतिशत बढ़ा है। ये इसका चार मा का उचिस्तर है। आंकडों के अनुसार कोईला, उर्वरक, इसपाथ और बिजली क्षित्रों के बहितर प्रदर्शन के कारण गिवरिद्धी दर्ज की गई है। पिछले साल इसी अवधी यानि जनवरी 2022 में बुन्यादी उद्योगों के उत्पादन में 4 प्रतिशत की व्रद्धी हुई थी। तीसरी तिमाही में घट कर 4.4 प्रतिशत रही है। मुख्य रूफ से विनिर्मान क्षेत्र के खराब प्रदर्शन की वज़े से जीटीपी में भी गिरावट आई है। भारत ने राजुनितिक, आर्थिक और सांस्कृतिक सभी बुन्यादी मानवधिकारों को समान प्राथ मिक्ता दी है। मानवधिकार परिशद के 52 सत्र के उत्चिस्तरिय सेग्मेंट में वीडियो संदेश में विदेश मंत्री एस जैशंकर ने ये बात कही है। उन्होंने कहा कि मानवधिकार परिशद के सदस्ये के रूप में भारत परिशद के अन्य सदस्यों के साथ काम करता है। ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि परिशद अपने मोल जनादेश को पूरा करने में सक्षम हो। बॉर्डर गावसकर ट्रोफी में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार क्रिकेट टेस्ट मैचों की सीरीज का तीसरा टेस्ट कल से इंदौर में खिला जाएगा। न्यूजिलांड के वेलिंग्टन में दूसरे टेस्ट मैच के उतार चढ़ाव से भरे आखरी दिन इंगलांड को एक रन से शिकस दी और फॉलो ऑन बात जीत दर्ज कराने वाली तीसरी टेस्ट टीम बन गई। जीत के लिए 258 रन के लक्ष का पीछा करते हुए इंगलांड की पूरी टीम 256 रन पर ओल आउट हो गई। इससे दो मैचों की श्रिंखला एक-एक की बराबरी पर छूटी। नील वेगनर ने दूसरी पारी में न्यूजिलांड के लिए चार विकट जटके। कप्तान टीम साओधी को तीन और मैट हेंडरी को दो सफलता मिली। रोमांच से भरे पांचवे दिन जो रूट ने 95 रन की पारी खेलने के लावा कप्तान बेन स्टोक्स के साथ पांचवे विकट के लिए 121 रन की साज़ेदारी कर इंगलांड को जीत देलाने के करीब पहुँचा दिया था लेकिन वेगनर ने इन दोनों बलेबाजों को एक दोविय भालू और उद बिलाव बर्फ के साथ खेलते और ठंडे तापमान का अनंद लेते हुए कैमरे में कैध हुए चलते चलते आपको छोड़े जाते हैं इनी की तस्वीरों के साथ फिलाल मुझे दीजे इजाज़त अपना खयाल रखिए और देखते रहिए संसर झाल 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 झाल